आज मैं आपको बताता हूँ कि Physics की सबसे ख़तरनाक और धुरंधर किताबें कौन सी। अब सब लोगों ने इसके बारे में पढ़ रखा होगा, कवर कुछ भी हो, प्रॉब्लम्स इन जनरल Physics आजकल कई सारी पब्लिकेशन निकालती है, इरोडोव, ठीक है। तो इरोडोव के बारे में दुनिया ने पढ़ रखा है, बहुत फेमस किताब है, बहुत ही अच्छी किताब है, सीरियसली बहुत अच्छी। आपको इसको एक टेक्स्ट बुक की तरह फॉलो करना चाहिए, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा कंसेप्ट सिखाती रहती है, ठीक है। लेकिन इसमें ऐसा है कि इसकी सारी प्रॉब्लम्स करने लायक नहीं होती अगर आप jee advance और olympiad के हिसाब से देखें तो, है ना। तो jee advance के लिए एक लिस्ट सी है कुछ क्वेश्चंस की, है ना, जो कोटा में चलती रहती है। तो वो लगभग मान लो कि हज़ार से बारह सौ क्वेश्चन है जो आपको इसका करने होते हैं, ठीक है। लेकिन बहुत अच्छी किताब है, कुछ आसान भी क्वेश्चन है, कुछ मुश्किल भी है, कुछ बहुत ही मुश्किल है। लेकिन एक अच्छे बच्चे को जो आईआईटी में advanced में दो सौ, चार सौ, पाँच सौ के अंदर रैंक चाहता है उसको करनी चाहिए। एक ऐसी सिमिलर सी किताब है, लेकिन वो इतनी फेमस नहीं है। लेकिन ये किताब एक्चुअली इसका फेम का एक रीज़न शायद ये भी है कि इसका सॉल्यूशन नहीं दे रखे खुद इरोडोव ने, तो शायद इसलिए भी ये किताब इतनी फेमस हुई क्योंकि लोगों को सॉल्यूशन ही नहीं पता, तो लोगों ने ढूंढा, एक दूसरे से पूछा। अब एक दूसरी किताब है जो लगभग लगभग ऐसी है, इसको बोलते हैं प्रॉब्लम्स इन एलिमेंट्री Physics. मैं तो इसको शेलनोव से याद रखता हूँ, इरोडोव शेलनोव, है ना, एक जैसे नाम लगता हूँ, ओवी, ठीक है। तो इसके राइटर हैं कुछ बुरखोवसेव और क्रीवचेंकोव, मयाकिशेव, हेलनोव, जो भी हैं। ये भी किताब इरोडोव जैसी, लेकिन इसमें अच्छी बात यह है, अच्छी बात बुरी बात आप जो बोल लो, कि इसके सॉल्यूशन खुद राइटर ने लिख रखे हैं, बहुत ही जेन्युइन सॉल्यूशन है, क्योंकि बहुत बड़े बड़े लोग हैं ये लोग जिन्होंने लिखी है। तो it's a very good book, बिल्कुल इरोडोव जैसी है, ये भी आपको करनी चाहिए अगर आपको वही पाँच सौ हज़ार रैंक के अंदर लानी। लेकिन सब किताब करने की ज़रूरत नहीं, आपने ये कर ली तो ये नहीं भी करो, टाइम हो तो ये भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं। अब चलते हैं कि इन दोनों किताबों में क्या है, कुछ आसान क्वेश्चन भी, कुछ मुश्किल क्वेश्चन भी हैं। अब चलते हैं और एक ख़तरनाक किताब के ऊपर, ठीक है। ये, ये क्रोटोव बुक है, इसमें मेरे ख्याल से कुछ तीन सौ प्रॉब्लम है, लेकिन ये तीन सौ की तीन सौ कुछ olympiad की किताबें शायद रशियन olympiad से उठाई रखी हैं, और ये सारी मुश्किल क्वेश्चन है लगभग लगभग। तो आप मान सकते हो कि ये इरोडोव से ऊपर है। रीज़न बीइंग क्या है कि इरोडोव में एक कंसेप्ट बिल्डिंग है, एक टेक्स्ट बुक की तरह, छोटे क्वेश्चन फिर और बड़े क्वेश्चन फिर और बड़े क्वेश्चन, मतलब छोटा भी इतना छोटा नहीं होता, लेकिन हाँ मुश्किल, बहुत मुश्किल, बहुत ज़्यादा मुश्किल। इसमें लगभग लगभग सारे क्वेश्चन मुश्किल हैं। बहुत अच्छी बुक, बहुत ही अच्छी, आपका दिल लगेगा करने में अगर आपकी Physics अच्छी है तो। अब चलते हैं खतरनाक किताब पे।
olympiad के लिए pathfinder jee advance olympiad बहुत शानदार किताब है। इसमें एम सी क्यू हैं, फिर build your understanding, check your understanding, challenge your understanding, ठीक है, ठीक है। तो ये धीमे धीमे खतरनाक लेवल है, challenge understanding, check your understanding, ये बहुत ही खतरनाक लेवल है। इसके क्वेश्चन करके मज़ा आता है। एम सी क्यू भी टफ है, कई एम सी क्यू बहुत टफ है, लेकिन इसमें कोई बहुत ही हल्का क्वेश्चन नहीं, बहुत खतरनाक किताब है। अगर आप ओवरऑल बोलो कि सर ये इरोडोव से मुश्किल है, बिल्कुल मुश्किल है, इरोडोव से काफ़ी मुश्किल किताब है ये, अच्छी खासी मुश्किल है। इसमें क्वेश्चन की संख्या बहुत ज़्यादा है और मेरे ख्याल से इसमें, मैंने गिने तो नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से ग्यारह बारह सौ तेरह सौ क्वेश्चन होंगे इसमें, और अच्छी खासी मुश्किल किताब। मतलब अगर आपकी Physics अच्छी है तो बहुत मज़ा आएगा। लेकिन इसमें फिर भी बात है, कुछ क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन बहुत मुश्किल नहीं है, लेकिन तब भी अच्छे खासे मुश्किल है। मतलब इसमें आसान क्वेश्चन नहीं है। अगर एक बहुत एक छोटे मोटे जिसको Physics कम आती है, है ना, उसको आप ये दे दो तो ये वो हर जगह अटकेगा, ठीक है। तो सीरियसली मतलब कमज़ोर दिल वालों के लिए किताब नहीं है। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ जो दो सबसे मुश्किल मुझे किताब लगती हैं, ठीक है, वो ये है। ये पहले किताब निकाली थी इन्होंने, ये एक राइटर हैं पीटर नाडिग, ठीक है, और दूसरे भी कोई हैं, इनका नाम भगवान जाने क्या है। तो नाडिग जी ने दो किताबें निकाली, एक और किताब है इनकी वन ट्वेंटी थ्री ट्रिकी प्रॉब्लम्स, जो ट्रिकी हैं, हाँ, लेकिन इतनी शायद मुश्किल नहीं है। लेकिन ये जो दो किताबें हैं ये गजब मुश्किल है। अब इसमें अगर आप देखोगे तो ये एक आदमी सोच रहा है तो ऐसे ही होगा आपके साथ भी। ये कोई औरत सोच रही है कि आप इनको सवाल करोगे और सोचते रहोगे सोचते रहोगे, दो सौ, दो सौ, चार सौ प्रॉब्लम है, लेकिन सीरियसली बड़ी ही ख़तरनाक प्रॉब्लम है। तो ऐसा नहीं कह सकता कि ये मुश्किल है वो आसान, लेकिन ये क्या है ना, ये केवल मुश्किल ही है, इसमें आसान प्रॉब्लम्स ना के बराबर है, ठीक है ना। तो ये केवल मुश्किल है, तो ओवरऑल जो एवरेज ऑफ डिफ़िकल्टी वो इनका बहुत ज़्यादा है, ठीक है। कई कई क्वेश्चन में आपको दिन दिन लग सकता है, दो दो दिन लग सकता है, नहीं भी सॉल्व हो सकती, लेकिन अच्छी बात फिर यही है, अच्छी बात बुरी बात कि इन दोनों को सॉल्यूशन पीछे दे रखे हैं। तो एक इरोडो छोड़ दो और एक पाथ फाइंडर छोड़ दो, इनके सॉल्यूशन नहीं है, बाकी सबके सॉल्यूशन राइटर ने खुद दे रखे हैं। इस किताब भी, ये भी किताब धीमे धीमे फेमस हो रही है, और इसके फेमस होने का भी रीज़न शायद ये है कि इसमें आंसर नहीं दे रखे। आंसर ना देना से क्या होता है, लोग एक दूसरे से पूछते रहते हैं तो किताब का फेम बढ़ जाता है। तो कुल मिला के ये सब क्वेश्चन, ये सब चीज़ें, अगर आपको ये सारी किताबें आती हैं तो भाई आप Physics के भगवान हैं, ठीक है, आप Physics में बहुत बड़ी चीज़ है। ओके बच्चों, बाय, have a good day.